दोस्तों, अगर आपका भी सपना शुरू से बच्चों को पढ़ाने का रहा है, अगर आप सरकारी टीचर बनने का सपना शुरू से ही देखते आ रहे हैं, तो कोई दस बीस हजार नहीं, दस बीस हजार नहीं, एक लाख सत्तर हजार वैकेंसी दोस्तों आपका इंतजार कर रही है। वो भी ज़्यादा दिन दूर नहीं है। पंद्रह जून से फॉर्म भराना शुरू हो जाएगा। क्लास एक से लेकर के बारहवीं तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए बीपीएससी के ऑफिशियल साइट पे यहाँ पे लिंक जारी कर दिया गया है। लेकिन एक और बात दोस्तों, अभी-अभी एक और लिंक यहाँ पे जारी किया गया है जिसमें साफ तौर पे ये बताया गया है कि 15 तारीख से जो फॉर्म भराने वाला है उससे पहले दो दिन पहले आपको डेमो फॉर्म भरवाया जाएगा। और ये इस तरह से फॉर्म होगा कि अगर कोई गलती सलती होता है तो पहले ही आपको पता चल जाएगा कहाँ गलती है, और इसका कोई भी डेटा आपको ऑफिशियल तौर पर रिजर्व नहीं रहेगा। तो असली फॉर्म भरने से पहले दोस्तों एक बार आप यहाँ पे डेमो जरूर ट्राई कीजिए। वेबसाइट का नाम है online B P S C dot Bihar dot G O V dot in. यहाँ पे आइएगा दोस्तों, यहाँ पे कैंडिडेट फर्स्ट नेम यानी कि आपका अपना पहला नाम राहुल पांडे है तो राहुल यहाँ पे लिख दीजिए, ठीक है। यहाँ पे आ, राहुल कुमार पांडे है तो मिडिल नेम कुमार यहाँ पे रहेगा, और इंटर लास्ट नेम तो यहाँ पे पांडे लिखना है। अगर आप राहुल पांडे ही केवल हैं तो यहाँ पे फर्स्ट में राहुल हो जाएगा, लास्ट में पांडे हो जाएगा। यहाँ पे मिडिल नेम है ही नहीं तो ये भरेगा ही नहीं। यहाँ पे नीचे देखिए, यहाँ पे फादर नेम में आप चाहें तो कुछ भी भर सकते हैं, जैसे कि जो भी आपका फादर का नाम है। हस्बैंड नेम यहाँ पे है तो ठीक है, यहाँ पे फिलअप कर दीजिए। मदर नेम यहाँ पे सिलेक्ट आईडी टाइप, यहाँ पे आधार नंबर अगर आप सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे उसका नंबर आपको देना होगा। और नीचे में देखिए यहाँ पे अगर दोस्तों आप भारत के निवासी हैं तो यहाँ पे यस कर दीजिएगा। और नीचे में देखिए अगर आप बिहार के परमानेंट निवासी हैं तो यस कर दीजिएगा। और यहाँ पे अगर किसी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो यस करके एससी होंगे तो एससी, एसटी होंगे तो एसटी, अपना जो भी होंगे तो यहाँ पे कर दीजिएगा। नीचे देखिए शादीशुदा है तो यहाँ पे यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। जेंडर में मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल। और नीचे में देखिए are you a grandson grand daughter of freedom fighter, यानी कि स्वतंत्रता सेनानी के अगर आप नाती हैं तो यहाँ पे यस कर दीजिएगा, नाती पोता है तो यस कीजिएगा, नहीं है तो मत कीजिएगा। यहाँ पे देखिए यहाँ पे अगर कोई डिसेबिलिटी है तो यहाँ पे यस कीजिएगा। और जो भी डिसेबिलिटी होगा दोस्तों, अगर विजुअल है, देखने में दिक्कत है तो ये वाला, सुनने में तो ये वाला, इसी तरह से आपको करना है। नीचे में देखिए, नीचे में अगर आप पहले से कोई एक सर्विसमैन है तो यहाँ पे यस कर दिएगा। और यहाँ पे यही सब सारी चीज़ें दी गई है। और यहाँ पे देखिए आप इनमें से किसकी पात्रता या दक्षता रखते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। अगर आप CTET या एसटीटी क्वालिफाई हैं तो पात्रता परीक्षा पे क्लिक कीजिएगा। अगर कोई नियोजित शिक्षक पहले से थे तो ये दक्षता परीक्षा पे आप क्लिक कीजिएगा। फिर उसके बाद आपको अपनी शैक्षणिक योग्यता के अनुसार इनमें से कोई एक चुनिए, यहाँ पे आप चूज कर लीजिएगा जो भी आपको, क्या आप कंप्यूटर विषय में अभ्यर्थी हैं तो ग्यारह ये वाला, क्या आप संगीत विषय के अभ्यर्थी हैं तो ये वाला। और नीचे में देखिए डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ दोस्तों यहाँ पे डाल दीजिएगा, जो भी आपका होगा तेरह आठ बानवे, तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं। और एड्रेस आप यहाँ पे लाइन वन लाइन टू कर करके विलेज पोस्ट डिस्ट्रिक्ट ये सब चीज़ें इसमें आप ऐड कर दीजिएगा। फिर आप इसमें पिन कोड यहाँ पे डाल दीजिएगा। फिर यहाँ पे वही परमानेंट एड्रेस होगा तो यहाँ पे आप उसी को फिर से डाल दीजिएगा। और यहाँ पे स्टेट और यहाँ पे पिन। और यहाँ पे देखिए Do you have a required essential qualification for this post as mention in the advertisements, please select. यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर जो कुछ भी मेंशन है इसमें, मतलब अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो जो भी क्वालिफिकेशन कहा गया है वो क्वालिफिकेशन है तो यस दबाइए, अगर नो दबा देंगे तो फिर आपका ये फॉर्म ही अप्लाई नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फिर ओके पर हम दबा देते हैं। फिर नीचे में आइए, ईमेल एड्रेस आपको डालना है इसमें और मोबाइल नंबर, कैप्चा कोड डाल करके आप क्या कीजिए, सबमिट कर दीजिए, ठीक है। सबमिट करने के बाद आपको क्या मिलेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा, आईडी पासवर्ड मिल जाएगा। फिर उस पर दबा करके क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं, उसमें पूरा डिटेल निकल के सामने आएगा। एक लाख सत्तर हज़ार post के लिए वैकेंसी निकला है। तो जो लोग सी टी टी क्वालिफाइंग है, जो लोग बी एड किए हैं, बी एल एड किए हैं, क्योंकि आपको पता है दोस्तों टीचर बनना है तो सी टी टी या एस टी टी क्वालिफाई पहले से आपको मतलब कि रहना चाहिए, बीएड चाहिए, क्योंकि टीचर बनने के लिए कोई ऐसा नहीं है कि आपने ट्वेल्थ पास कर लिया, ग्रेजुएशन कर लिया तो कोई भी अप्लाई कर सकता है, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। टीचर बनना है ना तो आपको बहुत सारे स्टेप पार करने पड़ते हैं। आप तो पहले ग्रेजुएट आपको होना पड़ेगा, ठीक है। बहुत सारे post के लिए आपको ग्रेजुएशन के साथ साथ पोस्ट ग्रेजुएशन भी चाहिए। तो बीएड किए हुए हैं आप, ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं और साथ में आप अगर सी टी टी क्वालिफाई हैं या फिर एस टी टी क्वालिफाई हैं तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अलग अलग कैटेगरी है दोस्तों, प्राइमरी टीचर है, टीजीटी है, पीजीटी है। तो प्राइमरी के लिए उनासी हज़ार है तो उसमें अलग क्वालिफिकेशन चाहिए। टीजी के लिए, टीजीटी के लिए बत्तीस हज़ार है, पीजीटी के लिए संतावन हज़ार है। तो सबके लिए अलग अलग एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है। तो जा कर के अच्छे से नोटिफिकेशन में देख लीजिए कि आप जो फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं प्राइमरी टीचर के लिए, तो प्राइमरी में क्या क्या रिक्वायरमेंट है, तो जा कर के आप देख सकते हैं। या फिर आप टीजीटी के लिए कर रहे हैं तो उसमें क्या रिक्वायरमेंट है, जा कर के आप डिटेल से देख लीजिए, फिर उसके बाद फॉर्म अप्लाई आप कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, अभी के बस इतना ही।